Academy को Subscribe कीजिए। Stay tuned for latest update.
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आज हम बात करेंगे Memory के बारे में, जो कंप्यूटर की Memory होती है, जिसको हम लोग जी बी, टी बी और के बी इन सभी यूनिट्स में मेज़र करते हैं। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। ये फुल इसके बारे में हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन लिखी है, what is computer memory and its types, और इसकी types भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Computer memory is a storage, कि computer memory एक स्टोरेज होती है, स्टोरेज डिवाइस है, या आप इसको स्टोरेज प्लेस भी कह सकते हैं। That is use, जिसको यूज़ किया जाता है टू स्टोर इंफॉर्मेशन। फ़र्ज़ कीजिए आपके कंप्यूटर में कोई इन्फॉर्मेशन है, Like आपने डॉक्यूमेंट्स रखे हैं, कोई आपने इमेजेस या अपना कोई पर्सनल डाटा रखा हुआ है, तो वो सारा आपके कंप्यूटर की Memory में स्टोर होगा। जैसे हमारी ब्रेन की Memory होती है, याददाश्त होती है, इसी तरह कंप्यूटर में भी computer memory होती है, जिसमें वो चीज़ों को, डिफरेंट तरह की इन्फॉर्मेशन को स्टोर करके रखता है। उसके बाद अगर हम बात करें types की, तो जो computer memory के types होती हैं, बेसिकली दो types होती हैं जो कंप्यूटर में यूज़ होती हैं। फर्स्ट is primary memory, जिसको हम Primary Memory कहते हैं, और जो सेकंड है दूसरी Memory, उसको हम Secondary Memory का नाम देते हैं। अगर हम Primary Memory की बात करें तो Primary Memory को हम लोग मेन Memory भी कंसीडर करते हैं। It is also known as main memory, ये मेन Memory भी है। दी Memory यूनिट, Memory का वो यूनिट that communicate, जो दूसरों के साथ कम्युनिकेट करता है directly with the CPU, CPU के साथ, उसको हम नाम देते हैं Primary Memory का। तो जो हमारा सीपीयू के साथ डायरेक्ट कम्युनिकेशन होती है कंप्यूटर की मेन Memory की, वो होती है Primary Memory. उसके बाद अगर हम Primary Memory की बात करें तो Primary Memory टू कंडीशन में होती है, one is RAM and second is ROM. अगर हम RAM की बात करें तो ये टू फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, जिसमें डी RAM है जिसको हम डायनामिक RAM कहते हैं, और एस RAM है जिसको हम स्टैटिक RAM का नाम देते हैं। RAM की अगर हम एब्रीविएशन की बात करें तो ये होता है रैंडम एक्सेस Memory. उसके बाद जो सेकंड हमारी Primary Memory है उसको हम कहते हैं Rom. और अगर हम Rom की बात करें तो Rom हमारे पास होती है रीड ओनली Memory. इसकी आगे फर्दर फॉर्म्स हैं पी Rom जिसको प्रोग्रामिंग Rom कहते हैं, इसी तरह ई पी Rom है और ई ई पी Rom है। ये Rom की फर्दर types हैं। फर्दर हम इसकी बात करते हैं प्राइमरी के बाद जो हमारी सेकंड Memory थी उसका नाम था Secondary Memory. और अगर हम Secondary Memory की बात करें तो ये क्या है, it is also called as auxiliary memory. इसका दूसरा नाम ऑक्सिलरी Memory है। The memory unit which provide backup storage, कि अगर आपका कोई डाटा आप उसको बैकअप करवा रहे हो तो बैकअप स्टोरेज का काम आपको Secondary Memory प्रोवाइड करती है, is called secondary memory. Mean कि Secondary Memory को हम ऑक्सिलरी Memory और जो हमें बैकअप स्टोरेज प्रोवाइड करती है उसको हम Secondary Memory का नाम देते हैं। उसके बाद फर्दर हम इसकी types की बात करते हैं।
Secondary memory की डिफरेंट टाइप जो हैं उसमें पेन ड्राइव है जिसको हम स्टोरेज के लिए कॉमनली यूज़ करते हैं। पेन ड्राइव की तरह आप लोग इसको यूएसबी भी कह सकते हैं। इसी तरह सेकंड जो Secondary Memory की स्टोरेज है उसको हम लोग HDD hard disk drive कहते हैं। थर्डली हमारे पास जो फ्लॉपी डिस्क होती है इसको हम लोग Secondary Memory के लिए यूज़ करते हैं। यूएसबी या पेन ड्राइव जो होती है ये टू जी बी से वन ट्वेंटी एट जी बी के राउंड अबाउट होती है। इसी तरह और भी हमारे पास सेकेंडरी डिवाइसेस की डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास डीवीडी या जो सीडी होती है इसको भी हम लोग सेकेंडरी स्टोरेज के लिए यूज़ करते हैं। तो हम लोगों ने आपके साथ एक Memory चार्ट Share करना है जिसमें हम लोगों ने तमाम जो हमारे पास इनपुट एंड जो हम लोगों ने प्राइमरी एंड सेकेंडरी जो स्टोरेज का चार्ट बनाया है उसको हम लोग Share करेंगे, जिसमें हम लोग Memory चार्ट में हम लोग बात करेंगे प्राइमरी एंड सेकेंडरी जो हम लोगों ने जितनी भी Memory पढ़ी है उसका हम लोग आपके साथ चार्ट Share करने वाले हैं, जिसमें हम लोगों ने RAM को डिस्कस किया था जिसकी टू फॉर्म थी D RAM and S RAM. उसके बाद हमने Rom को डिस्कस किया था जिसकी आगे फर्दर थ्री फॉर्म्स हैं, P ROM, E P ROM and E E P ROM. उसके बाद अगर हम सेकेंडरी स्टोरेज की बात करें तो सेकेंडरी स्टोरेज में हमारे पास थी डिफरेंट तरह की उसकी फॉर्म थी जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था सीडी को, इसमें हम लोगों ने ईटीसी में डीवीडी को डिस्कस किया। इसी तरह फ्लॉपी डिस्क होती है हमारे पास, Hard disk ड्राइव होती है जिसको हम Hdd कहते हैं, और इसी तरह हमारे पास पेन ड्राइव्स होती हैं।